अलो बच्चों, आव आई यू? बच्चों, आज हम नया चैप्टर शुरू करेंगे। कौन सा है हमारा नया चैप्टर? यह क्या दिख रहा है अपको? घर दिख रहा है? है ना? आज हम शुरू करेंगे हमारा सुन्दर घर. अपना घर से भी को इच्छा रगता है। और अभ हमें अपना घर सुन्दर बना के रखना चाहिए। साफ रखना चाहिए। तो हम इस लेसन में पढ़ेंगे हमें अपने घर को टैसे रखना लाए। ठीके बच्चो घर हमेशा बहुत अच्छा होता है और यदि घर साफ और सुन्दर हो तो फिर तो बहुत ही मज़ा आता है ममी बहुत सफाई करती है घर पर करती है आप भी ममी का सहयोग करते हैं अमीगे हैल्प करते हैं सफाई करने में, करते हैं, बहुत सारी बच्छे करते हैं, बिखेरा नहीं करते हैं, समेट के रखते हैं अपनी चीजों को, और बहुत सारी घर में सफाई करने के लिए बहुत सारी ववस्थाये रखते हैं, बहुत सारा डस्ट वीन रखते हैं कहीं कह हम गुस्दगी न होने भी हुम सफाई करती है तो हम कि साफ ही न कि यहां पर इसुल में हमारा सूदर Mac वारा घर कैसा होना चाहिए हमें अपनी घर में साफ सफाई कैसे रखनी चाहिए लुक्ति इसी के बारे में इसमें बता यह अब ये लेशन पढ़ने के बाद आपको भी अपने घर को वैसा ही रखना है एक दम साथ और सुम्दर तब भी तो अपना कर सुम्दर कहलाएगा आज न सो बच्छों हम इस लेशन में पहेंगे घर को हम कैसे अच्छा बना सकते हैं साफ रख सकते हैं सुछ रख सकते हैं क्यो और उपने घर के आसपास भी सफायातना चाहिए कंदगी कहीं नहीं होनी चाहिए तभी हमारा घर भी सुन्दर होगा और हमारे आसपास भी सुन्दरता रहेगी आया ना बच्चों? तो हम इस लाशब में पढ़ेंगे हमारा सुन्दर घर अब आप अपने घर को सुनदर कैसे बनाएंगे चीजों को भिखेर कर रुखेर कर जाए हर बताएगे चीजों को सही जगे पर रखना है यदि हम सभी चीजों को जहां ममी ने बताया है कि बैक को यहां रखना है शूस यहां रखने हैं आपको यूनिफॉर्म यहां रखने हैं कपड़े यहां रखने हैं आपके खिलोने यहां रखना है तो आप यदि सभी चीजों को सही जगे प में अच्छे से गंदगी कहीं नहीं होनी चाहिए डस्ट कहीं नहीं होनी चाहिए घर में अना डस्ट नहीं आनी चाहिए गंदे पैद लेके भर में नहीं आना है पीने का पानी भी हमें शुद्ध रखना है तो सभी इन चोटी चोटी बातों का ध्यान रुपकर हम घर को साफ और सुन्दर बना सकते हैं, तो जब आप इन लेसन पढ़ें और पढ़ने के बाद फिर आप यह सीखेंगे, क्या सीखेंगे, कि हमें अपने घर में सभी चीजों को सही जहले पर रखना चाहिए, और अपने घर को एक दम साफ सुत्रा रखना चाहिए, ताकि हमारा घर बहुत बहुत संदर बने जाए, है ना बच्चों? और फिट दिवाली पर तो सबसे चlah हमारा घर लगे, ममी दिवाली पर घर को कितना सजाती है, बहुत सारे फूल लगाती है, रन्भूली बनाती है, दिवारों को पैंट करवाती है, कर्टन्स नहीं नहीं हो जाते हैं, बैटशि तो इस दिवाली पर हम सभी अपने घर को कैसा बनाएंगे सुन्दर घर बनाएंगे एक दम सुन्दर घर ठीके बच्चों तो बच्चों कल हम इस लेसन को पढ़ेंगे हमारा सुन्दर घर ठीके अपनी अपनी बुक को अपने सामने रखना जब मैं इस लेसन को रीट करूं ठीके बच्चों तो हम कौन सा लेसन पढ़ेंगे लेसन 10 हमारा सुन्दर घर प्रतिहा का पाथ दस हमारा सुंदर खर इस लेसन को हम कल पढ़ेंगे आज आपने इस लेसन के बारे में जाना कि लेसन कौन सा है इस लेसन में क्या है हमें अपनी घर को सुंदर बना कर रखना है साफ सुखरा रखना है ठीक है बच्चो तो कल हम इस लेसन को रिडिंग की? बाँ बाँ